अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं इंडिया और गल्फ की बड़ी और अपडेटेड न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं और बताना चाहूँगा कि ईरान ने इसराइल पे हमला बोल दिया है। बीती रात एक बजकर पैंतालीस मिनट पे ईरान ने सैकड़ों ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइल से इसराइल पे हमला बोल दिया, इसराइल पे एयर स्ट्राइक किया है, जिसमें इसराइल का एयरबेस तबाह हो गया है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि कुछ दिन पहले इसराइल ने ईरान के एम्बेसी पे बमबारी किया, जिसमें बहुत सारे डिप्लोमेट ईरान के शहीद हो गए, मारे गए। इसी का बदला लेने के लिए ईरान ने बीती रात एक बजकर पैंतालीस मिनट पे सैकड़ों ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइल से इसराइल के एयरबेस पे हमला बोल दिया, जिसकी वजह से पूरा इसराइल दहल गया है। पूरे इसराइल में डर का माहौल है और लोग दहशत में हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से ईरान ने लगातार सैकड़ों बैलिस्टिक मिसाइल दागे इसराइल के ऊपर और ड्रोन से हमला किया है। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया है, क्योंकि रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने ऐसा बयान दिया है कि अगर इस युद्ध में अमेरिका अगर इसराइल की मदद करता है तो पूरी दुनिया दो खेमे में बढ़ जाएगा। एक खेमे में होगा रशिया, चीन, ईरान, यमन, नॉर्थ कोरिया और दूसरे खेमे में होगा नेटो, अमेरिका, ब्रिटेन और इसराइल।
Like it when someone tells or acts not in accordance with their wishes.
Устраивает, когда кто-то действует или говорит не по их указке. Они верят только в свою исключительность, в то, что им все позволено.
They only believe in their own exceptionalism. They believe that they can do anything. They do not want durable peace at the Holy Land.
Им не нужен прочный мир на Святой Земле.
They need chaos in the Middle East.
Им нужен постоянный хаос на Ближнем Востоке.
That's why they are discrediting those countries that insist on the immediate ceasefire in the Gaza Strip, insisting on stopping the bloodshed.
Потому, поэтому всячески дискредитируют те страны, которые настаивают на немедленном прекращении огня в секторе Газа. На то,
बता दूं कि इसराइल ने इसके जवाब में कोई कार्रवाई नहीं की है अभी तक। ऐसा लगा, ऐसा बताया जा रहा है कि इसराइल अब डर चुका है। अगर ऐसा होता है कि अगर इसराइल अगर जवाबी कार्रवाई करता है तो पूरी दुनिया दो खेमे में बढ़ जाएगी और तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो जाएगा। अगली और बड़ी अपडेटेड न्यूज़ इंडिया से है। बॉलीवुड स्टार सलमान खान के घर पे दो अज्ञात लोगों ने तीन राउंड फायरिंग किया है। यह फायरिंग आज सुबह पाँच बजे के करीब दो अज्ञात लोगों ने तीन राउंड फायरिंग करते हुए वहां से फरार हो गए। मौके पे सीबीआई की टीम पहुंची है, वहां पे तफ्तीश जारी है, चेकिंग चल रहा है और पूरे मुंबई में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। मुंबई पुलिस कमिश्नर मौके पे पहुंचा है और मौके पे पहुंचकर तमाम जगह की छानबीन की जा रही है। हर एरिया को अच्छे से तफ्तीश किया जा रहा है और ये जो दो अज्ञात लोग जो सलमान खान के घर पे फायरिंग किए हैं, इन लोगों की खोज जारी है और पूरे मुंबई में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से ये दो अज्ञात लोग बेखौफ होकर के बाइक से आते हैं और फायरिंग करते हुए निकल जाते हैं। इसको देखते हुए मुंबई पुलिस ने सलमान खान की सिक्योरिटी को और ज़्यादा बढ़ा दिया है और पूरे मुंबई में उस अज्ञात लोगों की खोज चल रही है। और अगली खबर सऊदी अरब से है। सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने एक बयान जारी किया है जिसमें बताया गया है कि 4 अप्रैल से 14 अप्रैल तक बीस हजार के लगभग गैर मुल्की लोगों को गिरफ्तार किया गया है। ये जो गिरफ्तारी होती है इसमें जो गैर मुल्की लोग होते हैं यहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशन को वायलेशन करते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन का वायलेट करते हैं, उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं, जिसकी वजह से पुलिस इन्हें गिरफ्तार करती है और इन्हें डिपोर्ट भी करती है। बता दूं कि पिछले एक हफ्ते में बीस हजार छह सौ सड़सठ गैर मुल्की लोगों को सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी का कारण यह है कि कुछ लोग बिना इकामा के रह रहे थे, कुछ लोग मेहना कानून यानी लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी कर रहे थे और कुछ लोग सऊदी अरब के बॉर्डर को क्रॉस करके सऊदी अरब के अंदर दाखिल होना चाह रहे थे या दाखिल हो चुके थे। तो ऐसे लोगों को सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार किया। तो बता दूं कि 14,805 ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया है जिसके पास इकामा नहीं था। वह लोग बिना इकामा के सऊदी अरब के अंदर रह रहे थे और काम कर रहे थे। पुलिस के तफ्तीश में ऐसे लोग गिरफ्तार हुए हैं। और दो हज़ार दो सौ सड़सठ ऐसे लोग हैं जो मेहना कानून यानी सऊदी लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी के जुर्म में गिरफ्तार किए गए हैं। और 3,860 ऐसे लोग हैं जो सऊदी अरब के बॉर्डर को क्रॉस करके सऊदी अरब में आ गए थे और यहाँ रह रहे थे। ऐसे लोगों को सऊदी अरब की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और बता दूं कि 9 सऊदी नागरिक को भी सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसको गिरफ्तार करने का कारण यह है कि जो लोग सऊदी अरब के बॉर्डर को क्रॉस करके इलीगल तरीके से सऊदी अरब के अंदर आते हैं और जो सऊदी नागरिक इसको यहाँ सपोर्ट करते हैं, चाहे गाड़ी से हो, घर से हो या फाइनेंशियल हो, किसी भी तरीके से इसकी मदद करते हैं, तो ऐसे लोगों को सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार किया है, ऐसे 9 लोगों को। और इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी और 15 साल का जेल होगा इन लोगों को। और बता दूं कि 6,271 लोगों को यहां से डिपोर्ट भी कर दिया गया है उनके मुल्क में जो लोग गिरफ्तार हुए थे। उम्मीद करता हूं खबर आप लोगों को अच्छी लगी हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि गल्फ की तमाम बड़ी अपडेटेड न्यूज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, दीजिए मुझे इजाज़त। फिर मिलते हैं अगली खबरों के साथ। जय हिंद।